हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। तो इसमें अभी तक हम लोग 34 टेस्ट ख़त्म कर चुके हैं इस तरह के। ये आपका 35वां टेस्ट है। ये आपके IAS PCS prelims के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, ठीक है। तो चलिए 35वें टेस्ट का पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्या है पहला क्वेश्चन हमारा? वर्धा प्राथमिक शिक्षा योजना 1937 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यह साप्ताहिक हरिजन में प्रकाशित गांधी जी के विचारों से संबंधित लेखों की श्रृंखला पर आधारित थी, सही है। यह राधाकृष्णन आयोग द्वारा प्रतिपादित प्राथमिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय योजना थी, यह आपका गलत है। यह शुरुआती वर्षों में मातृभाषा में शिक्षा देने पर जोर देती थी, ये आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 1 में आपका एक कथन और 3 कथन सही है, दूसरा आपका गलत है। इसका उद्देश्य था आपका मुख्य उद्देश्य था गतिविधियों के द्वारा शिक्षा प्राप्त करना। तो इसमें क्या होगा? 1 और 3 कथन सही होगा, यानी कि बी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपका दूसरा, क्या है? ली कमीशन 1924 निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? ली कमीशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? ये था आपका भारतीय सिविल सेवा से। किससे? भारतीय सिविल सेवा से। ए ऑप्शन सही है। ली आयोग ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत सरकार के भारतीय लोक सेवा के विशिष्ट गठन पर विचार करने के लिए 1923 में नियुक्त किया गया था। इसके अध्यक्ष थे लॉर्ड ली फरहेम। और इसमें भारतीय तथा ब्रिटिश सदस्यों की संख्या समान थी। क्वेश्चन नंबर तीसरा, स्वदेश दर्शन योजना के संदर्भ तहत निम्नलिखित में से किन सर्किटों की पहचान की गई? स्वदेश दर्शन योजना के तहत निम्नलिखित में से किन सर्किटों की पहचान की गई? उत्तर पूर्वी भारत सर्किट, बौद्ध सर्किट, तटीय सर्किट, गांधी सर्किट नहीं है इसमें। इसमें क्या क्या है? 1, 2, 3।
बिहार में 4465.02 लाख रुपए की केंद्रीय वित्तीय सहायता के साथ गांधी सर्किट का विकास स्वदेश दर्शन योजना के ग्रामीण सर्किट विषय के तहत भीतिहरवा चंदहिया तुरकुलिया परियोजना को मंजूरी दी गई। इसके अलावा यह सर्किट की एक अलग श्रेणी नहीं है, बल्कि यह ग्रामीण सर्किट के तहत शामिल होती है गांधी सर्किट। ठीक है, वर्ष 2015 में याद रखना है, 2015 में प्रधानमंत्री द्वारा बिहार के लिए घोषित विशेष पैकेज के तहत विकास हेतु चिन्हित परियोजनाओं के रूप में गांधी सर्किट का विकास किया गया। ठीक है, तो इसमें आपके 1, 2, 3 सही है, यानी कि सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है आपका चारवां, 1922 के रंपा विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। इसका नेतृत्व अल्लूरी सीताराम राजू ने किया था, सही है। यह विद्रोह बॉम्बे प्रेसिडेंसी में भड़का था, ये आपका गलत है। जनजातियों ने उस क्षेत्र में एक सड़क के निर्माण कार्य में उनसे जबरन मजदूरी करवाने का विरोध किया गया था, ये सही है। 1 और 3 कथन इसमें सही है, दूसरा आपका गलत है। जो 1922 का रंपा विद्रोह एक जनजातीय विद्रोह था, इसका नेतृत्व ब्रिटिश भारत की मद्रास प्रेसिडेंसी की गोदावरी एजेंसी में अल्लूरी सीताराम राजू ने किया था। कहाँ? मद्रास प्रेसिडेंसी में, ना कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 में आपका 1 और 3 कथन सही है, यानी कि सी ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारा पांचवा, क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के तत्कालीन कारण थे? अगस्त प्रस्ताव की असफलता गलत है। बढ़ती कीमतों के कारण लोक सम्मत असंतुष्टि, ये आपका सही है। पहला आपका कथन सही गलत है, दूसरा सही है। क्विट इंडिया मूवमेंट, जिसे अगस्त मूवमेंट या भारत छोड़ो आंदोलन के नाम से जाना जाता है, इसकी शुरुआत महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के बॉम्बे अधिवेशन में की थी।
संघर्ष के कारण थे संवैधानिक गतिरोधों को हल करने में क्रिप्स मिशन की असफलता ने असंवैधानिक विकास के मुद्दे पर ब्रिटेन के अपरिवर्तित परिवर्तित रूप को उजागर कर दिया। इससे यह बात स्पष्ट हो गई कि भारतीयों की ज़्यादा समय तक चुप्पी से अंग्रेजों को भारतीयों से विचार विमर्श किए बिना ही उनके भविष्य का निर्धारण करने का अधिकार मिल जाएगा। तो याद रखना इसे क्या कहते हैं, क्विट इंडिया मूवमेंट या फिर अगस्त मूवमेंट। ठीक है, कब हुआ? 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के बॉम्बे अधिवेशन में की थी। पांचवे का दूसरा कथन सही था। क्वेश्चन है आपका छठवां, क्या है? निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। उन्होंने ब्रिटिश सरकार से नाइटहुड की उपाधि प्राप्त की। उन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। वह आज़ाद हिंद फौज के गिरफ्तार सिपाहियों के बचाव के लिए प्रयासरत वकीलों में से एक थे। उपयुक्त कथन जो तीनों कथन हैं निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक व्यक्तित्व का उल्लेख करते हैं? तो याद रखना कौन है इनमें से? आपके थे तेज बहादुर सप्रू। क्या थे? तेज बहादुर सप्रू, जिन्होंने ब्रिटिश सरकार से नाइटहुड की उपाधि प्राप्त की थी। इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था और वह आज़ाद हिंद फौज के गिरफ्तार सिपाहियों के बचाव के लिए प्रयासरत वकीलों में से एक थे तेज बहादुर सप्रू। ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन सही है छठवें में। क्वेश्चन है सातवां, लाला लाजपत राय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। लाला लाजपत राय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। वह दयानंद सरस्वती के अनुयायी थे, सही है। वह अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे, ये भी सही है। उन्होंने न्यूयॉर्क में Indian Home Rule League of America की स्थापना की थी, ये भी सही है। क्वेश्चन नंबर 7 में आपके तीनों कथन सही हैं, यानी कि इसमें डी होगा। लाला लाजपत राय के बारे में याद रखना कि इनका जन्म हुआ 1865 में और इनकी मृत्यु हुई थी 17 नवंबर 1928 में लाहौर में। ठीक है, क्वेश्चन है आपका आठवां, विभाजन विरोधी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसने राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है का नारा दिया था? तो ये थे आपके अरविंदो घोष। सी ऑप्शन सही है 8 में। क्वेश्चन है आपका 9वां, निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है? क्या पूछ रहा है? नहीं है। द्विसदनात्मक केंद्रीय विधायिका, ये है आपकी। पृथक निर्वाचक मंडल, ये भी है। प्रांतीय विधानसभाओं में द्वैध शासन, ये नहीं है। अखिल भारतीय संघ, ये भी है। तो आपका क्वेश्चन नंबर 9 का होगा सी ऑप्शन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 में सी ऑप्शन होगा आपका। क्वेश्चन है हमारा 10, क्या है? Hindustan Republican Association, Hindustan Socialist Republican Association के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? इसकी स्थापना कानपुर में रामप्रसाद बिस्मिल, जोगेंद्र चंद चटर्जी तथा सचिन सन्याल द्वारा की गई थी। सही है। समाजवाद को इसके आधिकारिक लक्ष्य के रूप में अपनाया गया था। सही है। इसके घोषणा पत्र को क्रांतिकारी कहा जाता था। ये भी आपका सही है। तो इसमें आपका क्या होगा? तीनों कथन सही है, यानी कि डी ऑप्शन सही है। क्या है? डी ऑप्शन सही है 10 में। क्वेश्चन है हमारा 11, क्या है? खुदाई खिदमतगार आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। खुदाई खिदमतगार आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। यह ब्रिटिश भारत के उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत के पश्तूनों द्वारा ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध एक हिंसक संघर्ष था। गलत है। इसका नेतृत्व सैयद अहमद बरेलवी द्वारा किया गया था। ये आपका गलत है। इसे लाल कुर्ती आंदोलन भी कहा जाता है। ये आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर 11 में आपका केवल 3 कथन सही है, तो 1 और 2 गलत है। वर्ष 1929 में, कब? 1929 में खान अब्दुल गफ्फार खान की अगुवाई में खुदाई खिदमतगार खुदा का सेवक आंदोलन भारत के उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती प्रांत में अंग्रेजों के विरुद्ध अहिंसक रूप से संगठित हुआ। गफ्फार खान और खुदाई खिदमतगार आंदोलन ने हजारों पश्तूनों, जिन्हें पठान भी कहा जाता है, को प्रेरित किया और ब्रिटिश शासन को चुनौती देने के लिए नागरिक प्रतिरोध का इस्तेमाल किया। क्वेश्चन नंबर 11 में आपका केवल 3 सही था।
क्वेश्चन है आपका 12, वर्ष 1928 की नेहरू रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। इसने राज्य से धर्म के पूर्ण अलगाव की वकालत की, सही है। इसने मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल को स्वीकार किया, ये आपका गलत है। इसने भारत के लिए डोमिनियन स्टेटस की मांग की सिफारिश की, ये आपका सही है। लेकिन इसमें पूछ क्या रहा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आपका दूसरा कथन सही नहीं है। क्या है? दूसरा कथन सही नहीं है। इसमें सही क्या होगा दूसरे कथन में? इसमें केंद्र और प्रांतों में मुसलमानों के लिए सीटों के आरक्षण के साथ संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों की मांग का प्रस्ताव रखा गया था। जहां वे मुस्लिम आबादी के अनुपात में अल्पसंख्यक थे, वहां अतिरिक्त सीटों पर चुनाव लड़ने का अधिकार था। ठीक है, तो इसमें आपका 12 में बी ऑप्शन होगा, दूसरा गलत है, केवल 1 और 3 सही है इसमें। क्वेश्चन है हमारा 13, भारतीय संविधान द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय था? ये आपका प्रिवी काउंसिल, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा 14, क्या है? चंपारण सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। चंपारण सत्याग्रह शुरू होने के पीछे तिनकठिया प्रणाली प्रमुख कारणों में से एक थी, सही है। राजेंद्र प्रसाद जेबी कृपलानी गांवों का दौरा करने और किसानों के बयान दर्ज करने के लिए गांधी जी के साथ शामिल हुए, ये भी सही है। सरकार द्वारा एक जांच आयोग नियुक्त किया गया था और राजेंद्र प्रसाद इसमें इसके नामित सदस्यों में से एक थे, ये आपका गलत है। 1 और 2 कथन इसमें सही है, तीसरा इसमें गलत है। सरकार ने सारे मामलों की जांच के लिए एक आयोग का गठन किया था, गांधी जी को इसका सदस्य बनाया गया था, ना कि राजेंद्र प्रसाद जी को। ठीक है, जो आपकी तिनकठिया पद्धति है इसके बारे में आपको बता दें कि 19वीं शताब्दी के शुरू में बिहार के चंपारण में यूरोपीय बागान मालिकों ने भारतीय किसानों को अपने जमीन के 3/20 भाग पर नील की खेती करने के लिए विवश किया था। इसे ही हम लोग तिनकठिया प्रणाली के रूप में जानते हैं। तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही था, 1 और 2। क्वेश्चन है आपका 15, पूना समझौते के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है।
इस समझौते में वंचित, जिन्हें बाद में अनुसूचित जाति कहा गया, के लिए प्रांतीय और केंद्रीय विधान परिषदों में सीटें आरक्षित रखने की व्यवस्था की गई थी। सही है। इसमें वंचित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई थी, ये आपका गलत है। इसमें केवल ये कथन आपका सही है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में दलितों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्रों की मांग की थी। जब ब्रिटिश सरकार ने अंबेडकर की मांग मान ली तो गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू कर दिया। उनका मानना था कि दलित के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र समाज में उनके एकीकरण की प्रक्रिया को धीमा कर देगा। अंबेडकर ने अंततः गांधी जी की बात मान ली और इसका परिणाम सितंबर 1932 में पूना समझौते के रूप में सामने आया। इस समझौते में वंचित वर्गों के लिए प्रांतीय और केंद्रीय विधान परिषदों में सीटों आरक्षित रखने की व्यवस्था की गई, लेकिन उन्हें सामान्य निर्वाचकों की तरह मतदान करना था। ठीक है, क्वेश्चन है हमारा 16, क्या है? निम्नलिखित में से कौन रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक अधिनिर्णय के संबंध में महात्मा गांधी के रूप में से मेल नहीं खाता? रैमजे मैकडोनाल्ड सांप्रदायिक अधिनियम निर्णय के जरिए हिंदू समाज के होने वाले विभाजन का वह विरोध कर रहे थे। वे अस्पृश्यता के उन्मूलन के पक्ष में दृढ़ता से खड़े थे। वे जाति व्यवस्था के तत्काल उन्मूलन के जोरदार पक्षधर थे। संयुक्त निर्वाचन मंडल में वंचित जातियों के लिए आरक्षण से उन्हें कोई इतराज नहीं था। इसमें क्या होगा? C option. क्या पूछा था? निम्नलिखित में से कौन रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक अधिनिर्णय के संबंध में महात्मा गांधी के रूप से मेल नहीं खाता है? तो इसमें सी होगा। वे जाति व्यवस्था के तत्काल उन्मूलन के जोरदार पक्ष थे, ये मेल नहीं खाता था। ठीक है, बाकी तीनों खाते थे आपके ए बी डी। जो रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा प्रस्तावित सांप्रदायिक अधिनिर्णय 1932 ब्रिटिश सत्ता की फूट डालो और राज करो की नीति का ही विस्तार था। क्वेश्चन है हमारा 17, बारदौली सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है।
बारदौली सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इस आंदोलन के दौरान वल्लभ भाई पटेल ने सरदार की उपाधि प्राप्त की, सही है। यह आंदोलन जनवरी 1926 में आरंभ हुआ, जब औपनिवेशिक अधिकारियों ने भू राजस्व में 30% की वृद्धि करने का निर्णय लिया, सही है। यह आंदोलन अपने लक्ष्य को हासिल करने में सफल रहा, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर 17 में आपके तीनों कथन सही है। बारदौली की जो महिलाएं थीं उन्होंने सरदार की उपाधि दी थी वल्लभ भाई पटेल साहब को। सी ऑप्शन सही है इसमें। क्वेश्चन है 18, महात्मा गांधी द्वारा अभिव्यक्त स्वराज के सही अर्थ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। स्वराज घनिष्ठ रूप से अहिंसा और सत्याग्रह से जुड़ा हुआ है, सही है। स्वराज के दो अर्थ होते हैं, एक राजनीतिक और दूसरा राजनीतिक नीतिक दायरे से परे है। स्वराज को अधिग्रहित करने के लिए समय और ध्येय की आवश्यकता होती है, ये भी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 18 में आपके तीनों कथन सही है। क्या होगा? सी ऑप्शन सही हो। क्वेश्चन है 19, असहयोग आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा इसे शुरू किया गया था, बाद में खिलाफत कमेटी ने इसे अपना लिया, ये आपका गलत है। असहयोग आंदोलन असहयोग कार्यक्रम के तहत सम्मान वापस लौटाना, कानूनी न्यायालयों का बहिष्कार, विदेशी कपड़ों और सरकार के से संबद्ध स्कूलों व महाविद्यालयों का बहिष्कार किया गया, ये आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 19 में आपका दूसरा कथन सही है, पहला आपका गलत है। यह आंदोलन खिलाफत समिति द्वारा शुरू किया गया था और 1920 में नागपुर अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा इसे अपना लिया गया था। तो किसने शुरू किया था? खिलाफत समिति ने। इसमें क्या होगा? दूसरा कथन केवल सही था। क्वेश्चन है हमारा 20, निम्नलिखित में से कौन सा अक्टूबर 1940 के व्यक्तिगत सत्याग्रह के संदर्भ में सत्य नहीं है? क्या पूछ रहा है? सत्य नहीं है।
व्यक्तिगत सत्याग्रह स्वतंत्रता की मांग नहीं कर रहा था, लेकिन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की पुष्टि करता था। ये सही है। इसने एक अन्य आंदोलन को जन्म दिया जो बाद में दिल्ली चलो आंदोलन के नाम से जाना गया। विनोबा भावे प्रथम सत्याग्रही थे और सरदार पटेल दूसरे सत्याग्रही, ये आपका गलत है। इस समय कांग्रेस ने जन आंदोलन को त्याग कर सरकार को एक और अवसर प्रदान किया, ये आपका सही है। सी ऑप्शन इसमें आपका गलत है। जैसा कि आपको पता होगा कि आचार्य विनोबा भावे प्रथम सत्याग्रही थे, जवाहरलाल नेहरू दूसरे, ना कि आपके सरदार पटेल। कौन थे? दूसरे थे आपके जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, तो इसमें क्या होगा? सी ऑप्शन, क्योंकि सत्य नहीं है पूछा था ना, तो सरदार पटेल की जगह अगर आपका जवाहरलाल नेहरू होता तो चारों कथन सही थे। क्वेश्चन है 21, अगस्त प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। 8 अगस्त 1940 को वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने अगस्त प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, सही है। इसमें भारत की आज़ादी प्रस्तावित थी, ये आपका गलत है। केवल एक कथन इसमें सही है। भारत को एक डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिया जाएगा, इसमें भारत को स्वतंत्रता प्रदान करने का प्रस्ताव नहीं रखा गया था। क्वेश्चन हमारा 22, निम्नलिखित में से कौन से देश अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा के संस्थापक सदस्य हैं? तो इसमें आपके भारत भी शामिल है, रूस भी शामिल है, ईरान भी, तीनों देश आपके शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा सदस्य राज्यों के बीच परिवहन सहयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ईरान, रूस, भारत द्वारा 12 सितंबर 2000 में सेंट पीटर्सबर्ग में स्थापित एक मल्टी मॉडल परिवहन है। यह कॉरिडोर हिंद महासागर और फारस की खाड़ी को ईरान के जरिए कैस्पियन सागर से जोड़ेगा, फिर रूस से होते हुए सेंट पीटर्सबर्ग की उत्तरी यूरोप तक पहुंचेगा। क्या होगा इसमें? डी ऑप्शन, तीनों। क्वेश्चन है आपका 23, प्रधानमंत्री सहज बिजली घर हर घर योजना सौभाग्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। सौभाग्य योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों के सभी घरों APL और गरीब दोनों परिवारों और शहरी क्षेत्रों के गरीब परिवारों को बिजली के कनेक्शन प्रदान किए जाएंगे, सही है। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम को सौभाग्य योजना के लिए नोडल एजेंसी के रूप में नामित किया गया, ये भी आपका सही है। ऐसे बकायेदार जिनका बिजली का कनेक्शन काट दिया गया है उन्हें भी इस योजना का लाभ दिया जाएगा, ये आपका गलत है। इसमें 1 और 2 कथन आपका सही है, तीसरा आपका गलत है। ऐसे बकायेदार जिनका बिजली का कनेक्शन काट दिया गया है उन्हें इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा, ठीक है, याद रखना। तो इस 23 में आपका ए ऑप्शन सही था, 1 और 2 कथन सही था। क्वेश्चन है आपका 24, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है। ये आपकी योजनाएं हैं और ये लक्ष्य हैं इनके। सबला योजना, किशोर लड़कियों को सशक्त बनाना, सही है। अन्नपूर्णा योजना, वरिष्ठ नागरिकों को खाद्यान्न उपलब्ध कराना, ये भी आपका सही है। अंत्योदय अन्न योजना, गरीब से गरीब लोगों की खाद्य सुरक्षा पर ध्यान देना, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर 24 में आपके तीनों सही सम्मिलित हैं, ठीक है। इसमें होगा आपका डी ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारा 25, निम्नलिखित में से कौन भारत में कानून के स्रोत हैं? संविधान, कानून, प्रथागत कानून, निर्णय विधि, ये आपके चारों होंगे। 25 में क्या होगा? D option. तो चलिए ये था आपका 35वां टेस्ट, जिसमें 25 क्वेश्चन आपके शामिल थे, इन्हें हम लोगों ने देख लिया है। इसी तरह के और भी टेस्ट हम लोग आगे लगाते रहेंगे, ठीक।